तो चलिए शुरू करते हैं आज शेरशाह सूरी के बारे में कुछ जानकारियाँ। कुछ ऐसे प्रश्न जो सिर्फ शेरशाह सूरी से संबंधित हैं और विभिन्न एग्जाम्स में हमको देखने को मिलते हैं। शेरशाह सूरी जिनका कार्यकाल 1540 से 1545 के बीच में रहा था। इनके बचपन का नाम फरीद खां था। कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है ये प्रश्न। इन्हें शेर खां की उपाधि दी गई थी शेर से लड़ने के कारण, और ये उपाधि इन्हें दी थी बाबर खान लोहानी ने। चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनतालीस में लड़ा गया था, बहुत ही प्रसिद्ध युद्ध था। यह युद्ध हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच में हुआ था। चौसा के युद्ध में शेरशाह ने हुमायूं को पराजित कर दिया था, अर्थात इस चौसा के युद्ध में विजेता शेरशाह सूरी रहे थे। फिर कन्नौज का युद्ध 1540 में हुआ। यह युद्ध भी हुमायूं और शेरशाह के बीच में हुआ था। इस युद्ध में फिर से शेरशाह ने हुमायूं को पराजित कर दिया था। कन्नौज के युद्ध का एक अन्य नाम भी है बिलग्राम का युद्ध, क्योंकि कन्नौज और हरदोई के बॉर्डर पर लगभग बिलग्राम नाम का एक कस्बा पाया जाता है। तो वह जो मूल स्थान था कन्नौज का वह बिलग्राम था। सूर साम्राज्य का संस्थापक आप समझ ही रहे होंगे शेरशाह सूरी है। इसके बाद ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण शेरशाह सूरी ने कराया था। भारत में पहली बार रुपए का प्रचलन शेरशाह सूरी ने ही किया था। डाक प्रथा का प्रचलन भी शेरशाह सूरी ने ही किया था। ये सभी ऐसी इनके द्वारा किए गए कार्य हैं जो अक्सर पूछ लिए जाते हैं एग्जाम्स में। शेरशाह के पुराने किले का निर्माण शेरशाह सूरी ने स्वयं करवाया था। इसके अलावा दिल्ली में किलाए कुलना मस्जिद का निर्माण भी शेरशाह सूरी के द्वारा कराया जाता है। शेरशाह सूरी बहुत अधिक प्रसिद्ध रहे हैं उस समय के अपने समकालीन अन्य शासकों में। किस काम के लिए? प्रशासनिक और आर्थिक सुधार के लिए। शेरशाह सूरी की मृत्यु हुई थी जब वह कालिंजर किले पर कब्जा करने के लिए कालिंजर अभियान चला रहा था। शेरशाह सूरी की मृत्यु कैसे हुई थी? बहुत ही स्टैंडर्ड प्रश्न रहता है ये। उक्का नामक एक आग्नेयास्त्र था जिसको चलाते समय स्वयं एक अच्छा सेनानायक भी होने के कारण वह हथियारों का खुद ट्रायल लिया करता था। उस ट्रायल में स्वयं में उसकी मृत्यु हो गई थी। इनका मकबरा सासाराम में है, जबकि इनका उत्तराधिकारी इस्लाम शाह सूरी था। तो ये शेरशाह से रिलेटेड सारे प्रमुख प्रश्न हैं। उम्मीद करते हैं आपको इस शॉर्ट वीडियो में इतने बेहतरीन प्रश्नों के समायोजन से बहुत ही लाभ मिलने वाला रहेगा। धन्यवाद।